तो आज के इस वीडियो में दोस्तों आपको जानकारी देने वाला हूँ कि आसान तरीके से गूगल एडसेंस का अप्रूवल कैसे लेना है। दोस्तों चुटकियों में आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा अगर आपने इस वीडियो को अंत तक देख लिया है तो। तो चलिए दोस्त, यहाँ पे जो है क्या स्टेप पूरा करना पड़ता है जिससे कि गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपको चुटकियों में मिलेगा, तो इसके लिए इस वीडियो को देखना पड़ेगा अंत तक। अगर ये जानकारी सही लगे तो कर देना है इस वीडियो को लाइक। तो चलिए अब आपसे ज्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो दोस्तों, ये मेरा वेबसाइट है, ठीक है, और इस पे भी Adsense Approval मिला हुआ है और ना जाने मैं कितने वेबसाइट पे एडसेंस का अप्रूवल ले चुका हूँ, ठीक है। पहले मैं वेबसाइट क्रिएट करता था तो लोगों को जो है वेबसाइट क्रिएट करके देता था, सेल करता था वेबसाइट। तो बहुत सारे वेबसाइट पे Adsense Approval मैं दिलाया हूँ और कुछ वेबसाइट जो है अभी भी क्या है कि Adsense Approval के लिए तैयार है, ठीक है, वो एडसेंस के साथ कनेक्ट है, उस पर भी Adsense Approval मिल जाएगा। तो चलिए दोस्त, यहाँ पे तो अभी आप लाइव देख सकते हो कि मेरे वेबसाइट पे खुद Adsense Approval मिला हुआ है ResearchTech News पे। और यहाँ पे अगर आपको जांचना है कि ये सच में गूगल एडसेंस का ऐड चल रहा है कि नहीं चल रहा है, तो यहाँ पे माउस लेके जाओगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा गूगल द्वारा विज्ञापन, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। माउस लेके जाओगे तो यहाँ पे लेके जाओगे तो आपको दिखेगा गूगल के विज्ञापन, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये भी गूगल एडसेंस का ऐड है। बाकी उसके बाद जो है दोस्तों, जितना मर्जी उतना हम ऐड को लगा सकते हैं, लेकिन जितना कम ऐड लगा रहता है वेबसाइट में उतना जो है फास्ट लोड भी वेबसाइट होता है और सीपीसी भी अच्छा मिलता है। अगर ज्यादा ऐड लगा लेते हैं तो फिर सीपीसी कम मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि ये अंचर ऐड चल रहा है, ठीक है, इस पे भी गूगल एडसेंस का ऐड चल रहा है। तो दोस्तों गूगल एडसेंस का अप्रूवल कैसे मिला है? दोस्तों आपको भी गूगल एडसेंस का अप्रूवल चुटकियों में मिलेगा, लेकिन दोस्तों जो आपको बताऊंगा अगर उस स्टेप को आपने पूरा कर लिया तब आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा। क्योंकि गूगल का जो है पॉलिसी, प्राइवेसी पॉलिसी जो है ना दोस्त, बहुत ही हार्ड है, इतना आसान नहीं है गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेना, ठीक है। लेकिन अगर जो स्टेप मैं आपको बताऊंगा अगर उस स्टेप को पूरा कर लेते हो तो फिर चुटकियों में मिलेगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देखो प्राइवेसी पॉलिसी गूगल एडसेंस का तो हार्ड है, लेकिन उसके अंदर में तो कुछ ना कुछ बताया होगा ना दोस्त कि किस चीज को आपको कंप्लीट करना है तब आपको अप्रूवल मिलेगा। तो बस उस चीज को कंप्लीट जैसी करते हो तो यहाँ पे बात आ जाती है कि चुटकियों में आपको Adsense Approval मिलेगा, चाहे कितना भी प्राइवेसी पॉलिसी हार्ड क्यों ना हो, कहीं ना कहीं उसका रूल है गूगल एडसेंस का, जिसे आपको बोल रहा है गूगल एडसेंस की फॉलो करो, आपको तुरंत Adsense Approval दे दूंगा। लेकिन बहुत सारे लोग जो है करते क्या है कि उनको फॉलो नहीं करते हैं और उनको पता भी नहीं चलता है कि मैं गूगल एडसेंस का जो रूल है उसको फॉलो कर पा रहा हूँ कि नहीं कर पा रहा हूँ।
उसका जो है कभी आर्टिकल पढ़ता भी नहीं है, उसका कभी प्राइवेसी पॉलिसी पढ़ता भी नहीं है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि क्या है। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि बहुत सारे लोग जो है वेबसाइट क्रिएट करते हैं, वेबसाइट क्रिएट करते हैं, ठीक है, वो Blogger से वो जो है एक नाम जो है देते हैं वेबसाइट का, यूआरएल सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है एक कहीं से भी थीम उठा के और जो है क्या करते हैं कि अपलोड कर देते हैं और उसका जो है कस्टमाइज हुए या ना हुए उससे कोई मतलब नहीं, ठीक है। उसके बाद जो है उसके अंदर में पोस्ट लिखते हैं और उसके बाद जो है गूगल एडसेंस के साथ किसी भी तरीके से इधर उधर से वीडियो देख के गूगल एडसेंस के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको बता दूं, इस तरीके से कभी जीवन में गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे जो है दोस्तों 16 स्टेप को पार करना पड़ता है गूगल एडसेंस के अप्रूवल लेने के लिए, ठीक है। इतना आसान नहीं है गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेना। दोस्तों अगर आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाता है तो सोच सकते हो कि लोग इंडिया से विदेश जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, यूएस जाते हैं, यूए यूके जाते हैं लाखों रुपए लगा के, और उसके लिए जो है बहुत ही ज्यादा नॉलेज होना चाहिए, इंजीनियरिंग होना चाहिए या किसी ना किसी डॉक्टरी का या कोई भी उसके पास जो है नॉलेज होना चाहिए, ठीक है, इंजीनियरिंग का या डॉक्टर का या किसी भी चीजों का, ठीक है। तो उसके पास लेकिन डिग्री भी होना चाहिए दोस्तों। अगर डिग्री हो गया और उसको जो है इंग्लिश बोलने आना भी चाहिए दोस्तों, सोच सकते हो जब डिग्री रहेगा, इतना कुछ करेगा पढ़ाई लिखाई, तो जरूरी है कि उसके पास डिग्री रहेगा। उसके बाद 1 से 1.5 लाख रुपए सिर्फ जाने के लिए लगाएगा। अगर आने की हम बात करें तो वही हो जाता है 2.5-3 लाख रुपए के आसपास। तो सोच सकते हो कि 1 से 1.5 लाख रुपए लगा के वो यूएस जाएगा, अमेरिका जाएगा, ठीक है। और उसके बाद वहां पे ज्यादा से ज्यादा अगर हम बात करें कि अपने इंडिया में बोला जाता है कि हमारा जो घर का जो मेंबर है वो विदेश रहता है और वो जो है महीने का 2 लाख 2.5 लाख रुपए कमाते हैं। मैं लेकिन दोस्त वहां पे जाने के लिए सबसे पहली बात तो उसको जो है कोई ना कोई जो है नॉलेज होना चाहिए, इंग्लिश बोलने आना चाहिए। उसके बाद 1 से 1.5 लाख रुपए लगाना चाहिए, ठीक है। अगर 2 लाख रुपए की हम बात करें यहाँ पे दोस्तों, ठीक है, तो यहाँ पे 2000 डॉलर ही मात्र उनको मिलता है, ठीक है, 2000 डॉलर, ठीक है, 2000 डॉलर ही 2 लाख के आसपास होता है। आप सोच सकते हो। लेकिन लोग यहाँ पे जो है ब्लॉगिंग से इंडिया में बैठ के यहाँ ज्यादा कुछ यहाँ पे इन्वेस्ट करना है, कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे जो है 2000 डॉलर का यहाँ पे पाँच पाँच हजार डॉलर, दस दस हजार डॉलर जो है यहाँ पे अर्निंग करते हैं ब्लॉगिंग से, ठीक है। आपको मैं बताऊंगा कहाँ पे जो है आप ब्लॉगिंग का अर्निंग प्रूफ देख सकते हो। जी दोस्तों, अगर आपने वेबसाइट बना के काम करना शुरू किया, ठीक है, ब्लॉग बना के काम शुरू किया है तो उसे ब्लॉगिंग बोला जाता है, ठीक है। आपको बता दिया हूँ, अगर ये मेरा वेबसाइट है तो मैं भी एक ब्लॉगिंग करता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं कुछ और करता हूँ, मैं ब्लॉगिंग करता हूँ। तो सोच सकते हो कि विदेश जाने के लिए कितने सारे रुपए जो है इन्वेस्ट करना पड़ता है, कितनी सारी जो है मेहनत करके डिग्री हासिल करना पड़ता है। उसके बाद जो अपने फैमिली से, अपने बच्चों से, सभी पूरे घर परिवार से दूर होके जाना पड़ता है और वहां पे वीजा बनता है, ठीक, कि आपको एक साल रहना है कि दो साल रहना है, ठीक है। शायद मैं ऐसा ही सुना हूँ। और उसमें जो है फिक्स होता है कि अगर दो साल का वीजा है तो दो साल से पहले नहीं आ सकते हो। ये भी एक प्रॉब्लम वाली बात है। लेकिन दोस्त यहाँ पे क्या है कि अगर आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाता है ना, तो घर पे बैठे बैठे जो है दो हजार डॉलर क्या तीन हजार, चार हजार, पाँच हजार, दस हजार, जितना मेहनत करोगे उतना डॉलर आप अर्निंग करोगे। क्योंकि गूगल एडसेंस जो है अर्निंग जो देता है वो डॉलर में देता है, डॉलर में अर्निंग आपको देता है। उसके बाद इंडिया में आने के बाद होता क्या है कि वो इंडियन रुपीज में चेंज हो जाता है, ठीक है। ये सब ऑटोमेटिक पूरा प्रोसेस होता है, बस आपको काम करना है और गूगल एडसेंस में अपना बैंक अकाउंट ऐड कर देना है, ऑटोमेटिक अपने आप आपके अकाउंट में जो है इंडियन रुपीज में चेंज होके आ जाएगा। इसके लिए आपको कुछ करने की कोई जरूरत नहीं है, बस आपको काम करना है और गूगल एडसेंस में अर्निंग जो है करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने समझ लिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो है क्या क्या स्टेप है वो आपको बता देता हूँ। देखिए सबसे पहली बात तो वेबसाइट अगर आपने ओपन किया है, ठीक है, आपने लाखों रुपए लगा दिया है, ठीक है, आपने अभी तक सक्सेस नहीं हुआ है, अगर आपके पास नौकरी भी है, ठीक है, लेकिन वो अगर अच्छा नौकरी नहीं है और है भी तो कुछ ज्यादा आपको नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो दोस्तों बहुत प्रकार की बात हो जाती है। अगर आप कहीं पे नौकरी करते भी हो, अगर वो पसंद नहीं है ना आपको नौकरी, तो वैसे भी जो है क्या है कि किसी के अंडर में रह के काम नहीं करना है, हमें एक ब्लॉगर बनना है। अगर आपने ब्लॉगिंग में कदम रख दिया है तो इसको जो है अब एंड करो, इससे जो है आपको कमा के दिखाना है पैसे, अगर आपने इसमें कदम रख दिया है तो, ठीक है, ब्लॉगिंग के फील्ड में, क्योंकि आने वाला फ्यूचर यही है ब्लॉगिंग, और ब्लॉगिंग ही टॉप पे रहेगा, ठीक है दोस्त। तो चलो दोस्त यहाँ पे आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पे जो है एक वेबसाइट क्रिएट करने से, थीम अपलोड करने से, पोस्ट लिखने से नहीं होता है। सबसे पहली बात तो आप एक यूनिक वेबसाइट का नाम दो, ठीक है, वो चलेगा किसी भी प्रकार से रहे, बस यहाँ पे जो है नाम होना चाहिए और आपके वेबसाइट का जो है डिजाइन सही होना चाहिए। जैसे कि ये मेनू बटन है ना दोस्त, ये सब वर्किंग होना चाहिए, इसके अंदर में जो है लिंक ऐड होना चाहिए। अगर इस पे कोई क्लिक करता है तो ये काम करे, ऐसा नहीं कि ये काम ना करे। और उसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पे जो है आपको ये सोशल प्लगिंग जो है आपको लगाना है, ताकि ये जो है रूल में आता है, ठीक है। एक वेबसाइट को एक वेबसाइट के तरीके से क्रिएट करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि जैसे मर्जी वैसे क्रिएट करके गूगल एडसेंस के साथ कनेक्ट कर दोगे और आपको Adsense Approval मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता है।
उसके बाद यहाँ पे लेटेस्ट आर्टिकल में आप 10 12 जो भी शो कराना चाहते हो करा सकते हो। उसके बाद जो एक पॉपुलर पोस्ट का भी ऑप्शन होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो है दोस्तों फूटर के अंदर में भी ये सब ऑप्शन होना चाहिए। मेन चीज यहाँ पे होता है कैटेगरी का ऑप्शन होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो है दोस्तों आपके वेबसाइट में जो है फॉलो बाय ईमेल का ऑप्शन हो या ना हो, लेकिन कई में होता है ना कि ऊपर से जो है फॉलो का बटन आता है, तो चलो कोई दिक्कत नहीं। अब आपके वेबसाइट में जो है अबाउट होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। उसके बाद जो है आपके वेबसाइट का जो है फुटर कॉपीराइट चेंज होना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है privacy policy, contact us, about us, ये भी बटन आपके वेबसाइट में होना चाहिए। अगर आपके वेबसाइट पे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलता भी है तो सबसे बड़ा जो कारण होता है इसका प्राइवेसी पॉलिसी का, क्योंकि आपके वेबसाइट का जो है प्राइवेसी पॉलिसी देखते हैं गूगल कि आप जो है अपने वेबसाइट पे क्या-क्या चीज करोगे, ठीक है, तो उसको देख के आपके वेबसाइट को अप्रूव करता है गूगल एडसेंस। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं कि यहाँ पे जो है सिर्फ थीम डिजाइन करने से नहीं होता है, एक वेबसाइट को फाइनल करने के लिए, कंप्लीट करने के लिए 16 स्टेप को पार करना पड़ता है, ठीक है, 16 स्टेप को। अब चलिए दोस्त वो कौन-कौन सा जो है 16 स्टेप है वो आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये फुल कोर्स है, ठीक है। आप यहाँ पे आओगे तो इसे जो है ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। अगर आप कोई भी चीज को देखते हो तो उसको ध्यान से आप पढ़ोगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा। अगर आप आंख बंद करके काम करोगे तो फिर सक्सेस ऐसे नहीं मिलता है। आंख को खोल के और आंख को लाल करना पड़ता है, ठीक है, तब जाके सक्सेस मिलता है, ऐसे नहीं मिलता है। उसके बाद जो है यहाँ पे लाइव वेबसाइट अर्निंग प्रूफ भी आपको दिख जाएगा, एडसेंस अर्निंग प्रूफ दोस्त इसके अंदर में, ठीक है। इस फुल कोर्स का लिंक वैसे मैं नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप इस पे आ सकते हो। लेकिन दोस्त पहले यहाँ पे समझ लो, जाना पहले बाद में, फुल कोर्स को बाद में चेक करना, पहले यहाँ पे मेरा बात समझ लो कि मैं कहना क्या चाहता हूँ, ठीक है। उसके बाद नीचे की ओर जब आप आओगे तो यहाँ पे भी कुछ लिखा हुआ और ये, और ये सब जो है आप ही के लिए लिखा हुआ है और, और आपके काम का बात यहाँ पे लिखा हुआ है। एक एक यहाँ पे टैक्स जो है ना बहुत ही बहुत ही दोस्त महंगा है, ठीक है, यहाँ पे आप लोगों के लिए लिखा हुआ है, ठीक है। अगर जीवन बदलना चाहते हो तो, नहीं तो कोई बात नहीं, लाखों रुपए बर्बाद कर दो, हजारों रुपए बर्बाद कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर मेरा काम क्या है, समझाना है। मैं अपने चैनल पे समझाने का ही जो है बात बोलता हूँ, ठीक है। मेरा चैनल जो है एडुकेशन चैनल है, तो आपको बता दिया हूँ। अब देखो सबसे पहली बात आपको बता दूं, एक वेबसाइट को क्रिएट करने के लिए 16 स्टेप पूरा करने पड़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप कौन सा है, यूनिक वेबसाइट क्रिएट करना। उसके बाद जो है डोमेन रजिस्टर एंड सेटअप करना। उसके बाद यूनिक पोस्ट राइटिंग, यानी एक यानी आप जो है वेबसाइट में अच्छा पोस्ट कैसे लिखोगे जिससे कि गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा। उसके बाद वेबसाइट के अंदर में थीम अपलोड करना और कस्टमाइज करना ताकि आपको जल्दी से गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाए। और दोस्तों यहाँ पे ऑल वेबसाइट सेटिंग, दोस्तों अगर आप वेबसाइट के अच्छे तरीके से सेटिंग करते हो तो आपके वेबसाइट पे तेजी से ट्रैफिक आएगा। फिर होगा क्या कि आपको गूगल एडसेंस का भी अप्रूवल मिलेगा और गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा तो ट्रैफिक ज़्यादा से ज़्यादा आएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग कर पाओगे। अब दोस्तों इसी फुल कोर्स के अंदर में क्या है कि privacy policy, contact us, about us generate कैसे करना है और उसे ऐड कैसे करना है, सबमिट कैसे करना है वेबसाइट के अंदर में। उसके बाद फुटर क्रेडिट चेंज कैसे करना है, उसके बाद follow button and subscribe button add कैसे करना है, उसके बाद वेबसाइट ऑल सीओ सेटिंग, उसके बाद गूगल सर्च कंसोल में अपने वेबसाइट को ऐड कैसे करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वेबसाइट साइट मैप जनरेट करके गूगल सर्च कंसोल में सबमिट कैसे करना है। उसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पे अपने वेबसाइट का ऑनरशिप वेरीफाई कैसे करना है। और दोस्तों यहाँ पे गूगल एनालिटिक्स को अपने वेबसाइट के साथ लिंक कैसे करना है। अगर गूगल एनालिटिक्स के साथ अपने वेबसाइट लिंक करते हो तो फिर आपके वेबसाइट पे कहाँ कहाँ से ट्रैफिक आ रहे हैं, किस हिसाब से आ रहे हैं, वो आपको गूगल एनालिटिक्स दिखाएगा। बाकी दोस्तों गूगल सर्च कंसोल में अगर अपने वेबसाइट को ऐड करते हो तो गूगल के सर्च इंजन में आपका वेबसाइट जाएगा और वहां से आपके वेबसाइट पे ट्रैफिक आएगा। और जब तक तो गूगल के सर्च इंजन से ट्रैफिक नहीं आएगा आपके वेबसाइट पे, तब तक गूगल एडसेंस का अप्रूवल भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सबसे बड़ी बात है कि आपका वेबसाइट गूगल सर्च कंसोल में ऐड भी होना चाहिए। उसके बाद जो है दोस्तों फाइनल अब आ जाती है website monetize and earn money, ठीक है, ये जो है चौदह नंबर पे। उसके बाद न्यू एडसेंस अकाउंट क्रिएट कैसे करना है, उसके बाद जो है फास्ट Adsense Approval टिप्स, ठीक है, यहाँ पे दोस्तों ये सब दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आओगे तो आपको जो है मेरा व्हाट्सअप नंबर मिलेगा, ठीक है, तो आप जो है मेरे से सवाल जवाब भी कर सकते हो। उसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आप इस गैलेक्सी प्रीमियम थीम को अगर लेने के लिए जाओगे तो ये जो है एक हजार रुपये तक का आएगा, लेकिन इस फुल कोर्स को आप देखते हो तो आपको फ्री में ये थीम मिलेगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हो फास्ट Adsense Approval, ठीक है। दोस्तों आप जो है इसका प्राइस चेक कर सकते हो। दोस्तों फ्री वर्जन ये नहीं है, ये जो है प्रीमियम वर्जन है। मैं जानता हूँ कि सभी थीम का जो है एक फ्री वर्जन भी होता है, लेकिन ये फ्री वर्जन नहीं है, ये जो है प्रीमियम वर्जन है, ठीक है, जो कि सच में एक हजार रुपये का आता है। लेकिन मैं पहले ही से बाय कर रखा हूँ तो मुझे जो है फ्री में देने में क्या जाता है, ठीक है, मेरा पैसा थोड़ी ना लगता है। तो इसीलिए जो है जो लोग इस फुल कोर्स को देखेगा उसे ये टेम्पलेट जो है फ्री में मिलेगा, ठीक है। बाकी उसके बाद नीचे एक और थीम आ जाता है, super mag premium blogger template fast AdSense approval. दोस्तों अगर आपका न्यूज वेबसाइट है या ब्लॉग वेबसाइट है, किसी भी प्रकार का वेबसाइट है, तो ये दोनों के दोनों थीम बहुत ही अच्छा है दोस्तों, ठीक है। इस पे गूगल एडसेंस का अप्रूवल फास्ट मिलेगा। तो इस थीम का भी रेट दो हजार रुपया है और ये भी थीम आपको मिल रहा है, ठीक है।
अगर उसके बाद यहाँ पे जो है क्या है कि super Mac Galaxy theme download, ठीक है, तो डाउनलोड अगर आप करते हो दोस्तों तो इस फुल कोर्स को देखोगे तो अनलॉक हो जाएगा। बाकी यहाँ पे कांटेक्ट अस ईमेल है, ठीक है, यहाँ पे ईमेल है, इस पे क्लिक करके आप ईमेल कर सकते हो अगर आपको फुल कोर्स देखने में कोई दिक्कत होता है तो। बाकी उसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पे रंजीत कुमार है मेरा नाम और ResearchTechNews और गूगल मैप एड्रेस है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको इतना स्टेप पूरा करना पड़ेगा, सोलह स्टेप को पूरा करना पड़ेगा, तब जाके एक अच्छा ब्लॉगर आप कहलाओगे। नहीं तो हो सकता है आपको कि यहाँ पे जो है छः महीने, साल भर, डेढ़ साल, दो साल भी लग सकता है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे फ़ोन भी आते हैं, कंटेक्ट भी आते हैं, जो कि वो बोलते हैं सर मैं दो दो साल से जो है परेशान हूँ, गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों अगर आपको बता दूं कि देखो अगर आप भी दो साल तीन साल लगाना चाहते हो तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो जितना भी आप जानकारी लेना चाहते हो तो यहाँ जो है एक ही जगह पे इसी फुल कोर्स के अंदर में इतना सारा जानकारी आपको मिल जाएगा। आपको जो है पचास वीडियो देखने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ इस फुल कोर्स के ही अंदर में आपको मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे दो थीम जो है आपको दो हजार रुपये का थीम फ्री में मिल रहा है, ठीक है, और यहाँ पे फुल गाइड भी मिलेगा, फुल सपोर्ट भी मिलेगा, ठीक है, तो आपको बता दिया हूँ। तो इस फुल कोर्स का लिंक नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इस पेज पे आ सकते हो और फुल कोर्स को देख सकते हो। लेकिन दोस्त इसके लिए जो है आपको बता दूं दो हजार रुपये का थीम भी आपको मिल रहा है, फुल कोर्स भी मिल रहा है, और जिसके पास मोबाइल है वो भी जो है इस फुल कोर्स को देख सकता है, क्योंकि इसी फुल कोर्स के अंदर में दो प्रकार का फुल कोर्स है जी। एक तो जिसके पास मोबाइल है तो मोबाइल फुल कोर्स भी मिल जाएगा, अगर जिसके पास लैपटॉप है तो लैपटॉप फुल कोर्स भी मिल जाएगा। इस फुल कोर्स को बनाने के लिए हमें एक महीने लग चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे एक महीने में होता क्या है कि कोई भी लोग कहीं पे काम करने के लिए जाता है तो जरूर है कि पंद्रह बीस हजार रुपये जो है उसे सैलरी मिल ही जाता है। लेकिन दोस्तों एक महीने का मेहनत का यहाँ पे जो है क्या है कि मैं मात्र पाँच सौ रुपये जो है मैं यहाँ पे प्राइस रखा हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है फ्री में क्या है कि यहाँ पे दो थीम भी मिल रहा है जो कि दो हजार रुपये का है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या होगा कि ऐड टू कार्ट पे क्लिक करके इसे बाय करना पड़ेगा। उसके बाद आप इस फुल कोर्स को देख सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं दोस्त, आप भी जो है एक साल दो साल के बाद सीखोगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप फास्ट ग्रो करना चाहते हो तो आप जो है यहाँ पे क्या कर सकते हो कि इसे बाय कर सकते हो। अगर दोस्त यहाँ पे बाय नहीं करते हो आप तो फिर मेरा मेहनत जो है बेकार चला जाएगा, ठीक है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि मेरा ये फुल कोर्स खरीदो आप, लेकिन बहुत सारे लोग जो है फिर भी आते हैं मेरे से कांटेक्ट करते हैं कि मुझे ये चीज बताओ वो चीज बताओ, ठीक है। तो मैं यही कहना चाहूंगा कि इस तरीके से जो है मैसेज मत करो। अगर आपको कुछ ज्ञान चाहिए तो आप यहाँ फुल कोर्स को देखो, ठीक है, फुल कोर्स में ही सब कुछ मिलेगा। सोच सकते हो मैं छह साल सात साल के अंदर में जो भी चीज मैं सीखा हूँ वो सारा का सारा यहाँ पे फुल कोर्स के अंदर में भर दिया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप आके बाय कर सकते हो फुल कोर्स को।
अगर इस फुल कोर्स को आप बाय करने के लिए कहीं पे जाओगे भी दोस्त, तो आपको जो है पच्चीस सौ तीन हजार रुपये का ये फुल कोर्स मिलेगा। लेकिन यहाँ पे क्या है कि मात्र यहाँ पे पाँच सौ रुपये का मिल रहा है, वो भी पाँच सौ रुपये का चीज है और दो हजार रुपये का चीज आपको फ्री में मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे जो है व्हाट्सअप सपोर्ट भी मिलेगा, व्हाट्सअप के जरिए आपका हेल्प भी मिलेगा, ठीक है। तो बहुत कुछ है इस फुल कोर्स के अंदर में। अगर बाय नहीं करना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप पहले जो है इस फुल कोर्स पे आके जो भी कुछ लिखा हुआ है उसे अगर आप बाय नहीं करना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक बार इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके इस फुल कोर्स को चेक करना है और यहाँ से जो भी लिखा हुआ है उसे जो है अंत तक पढ़ना है, ठीक है। आपने पढ़ाई किया है वो क्यों किया है, किसी भी चीजों को पढ़ने के लिए ना तो आप जो है उसका इस्तेमाल करो कि आपने क्यों पढ़ाई किया है, ठीक है। तो यहाँ पे पढ़ने के लिए किसी भी चीजों को पढ़ने के लिए कहीं पे कुछ भी लिखा है तो उसे पढ़ने के लिए, ऐसा नहीं है कि आंख बंद करके काम करना है। तो दोस्तों इस फुल कोर्स को चेक करने के लिए नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, फुल कोर्स का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप जो है बहुत आसानी से इसे बाय कर सकते हो। बाकी कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पे क्या है कि मेरा ईमेल मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कंटेक्ट अस ईमेल, ईमेल पे आप जो है क्या कर सकते हो कि आप जो है हमें बता सकते हो कि फुल कोर्स बाय करने में दिक्कत हो रही है या कोई प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। तो फिर उस सवालों का जवाब आपको मिलेगा। तो चलो दोस्त, यहाँ पे बस एक ही बात बताना चाहूंगा कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस फुल कोर्स के अंदर में हमने 16 स्टेप के बारे में बताया है और यहाँ पे आप देख सकते हो एक स्टेप पे हमने काम किया होगा तो यहाँ पे एक दिन लगा होगा। सोच सकते हो कि दूसरा पे मैंने काम किया होगा, ठीक है, तो दो दिन लगा होगा। अब यहाँ पे देख सकते हो कि 16 स्टेप है, लेकिन दोस्त यहाँ पे जो है हमें हकीकत बताऊं तो महीना भर भी लग चुका है, क्योंकि यहाँ पे रिकॉर्ड करना, एडिट करना, सबको इकट्ठा करना, ठीक है, तो इसीलिए अब ये फुल कोर्स जो है तीन घंटे का है, ठीक है। अगर आप तीन घंटे इकट्ठे नहीं देखना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं, बाय करके आप क्या कर सकते हो कि हर एक दिन के बाद जो है देख सकते हो। अगर एक एक दिन भी देखोगे ना तो दो दिन तीन दिन के अंदर में इस फुल कोर्स को कंप्लीट आप कर लोगे, जिससे होगा क्या कि आपको पचास वीडियो देखने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ही देख के आप जो है पूरा ब्लॉगिंग के बारे में जान जाओगे। तो चलो दोस्त, इस वीडियो में बस यही जानकारी आपको देना था, ठीक है, क्योंकि एक ब्लॉगिंग को हमने जो है तीन घंटे का बनाया है सबको कट-कुट करके, और मुझे एक महीने लगा इस फुल कोर्स को तैयार करने में। तो सोच सकते हो कि ब्लॉगिंग जो होता है ना वो एक दिन के अंदर में कोई भी नहीं सीख सकता है, इसको सीखने के लिए जो है ना टाइम लगेगा। अगर आप वैसे Youtube पे सर्च कर करके देखते हो तो कोई दिक्कत नहीं, फिर और भी लोगों के तरह आप जो है एक साल, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल टाइम बेकार करोगे। लेकिन अगर आप फास्ट ग्रो करना चाहते हो, जल्दी से सक्सेस होना चाहते हो, तो आपको जो है फुल कोर्स देखना चाहिए, ठीक है। तो मैं फुल कोर्स बनाया हूँ, नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके फुल कोर्स को चेक कर सकते हो। बाकी यही जानकारी आपको देना था। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना है लाइक, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना है Subscribe. Subscribe करने से ये फायदा होगा कि आगे इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।